हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V30 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के साइड वाले power button को दबाए बिना फ़ोन को है ना restart कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन के साइड वाला जो power button होता है इसको दबाए बिना फ़ोन को आप ना restart कर सकते हैं। कैसे? देखिए, इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग का पेज ओपन करना है। सेटिंग के इस पेज में आपको जो है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाता है, ये शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में भी आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी मेन्यू, इसे टैप करना है। अभी एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का पेज आता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे ना एक्सेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट के ठीक सामने जो बटन दिया हुआ है, इस बटन को टैप करके ऑन करना है। तो यहाँ पर ये पेज आएगा, इस पेज को आपको ना ऊपर करना है। ऊपर करेंगे तो नीचे आपको अलाउ का ये ऑप्शन दिखता है, अलाउ पर टैप करना है। तो आपका एक और ये पेज आता है, इसे गॉट it पे टैप करना है। तो जैसे ही आपका ये बटन ऑन हो जाता है ना, तो आपके फोन की स्क्रीन पे एक ही एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का शॉर्टकट बटन ये दिखाई देता है। अगर ये बटन चालू होने के बाद अगर आपका ये एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का शॉर्टकट बटन अगर शो नहीं होता है, तो आपको करना क्या है, ये बटन ऑफ करके ना, ये बटन ऑफ करके तो आपको एक्सेसिबिलिटी मेन्यू के शॉर्टकट के नाम के ऊपर, इसके नाम के ऊपर टैप करना है, ठीक है। तो आपका इस तरीके से पेज आएगा, इस पेज को ऊपर करना है, इसमें आपको नीचे अलाउ पे टैप करना है। तो यहाँ पर इस तरीके का ये पेज आएगा। इसमें देखिए आपको ना ऊपर वाला जो ऑप्शन है ना, इस बॉक्स पे टैप करना है, तो राइट टिक लग जाएगा बॉक्स पे, और नीचे सेव पे टैप करना है, तो आपका ये जो है ना बटन आपका शो हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको दो तरीके बता दिए हैं, ठीक है ना। अब दोस्तों आपको ये जो बटन है ना एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का शॉर्टकट बटन है, ये आपके स्क्रीन के ऊपर सब जगह पे दिखाई देगा, ठीक है ना। स्क्रीन के ऊपर ही हमेशा रहेगा ये, ठीक है। अब आपको करना क्या है, इस बटन को टैप करना है, तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होता है। इस पेज को अपना लेफ्ट और राइट ऐसे कर सकते हैं, क्योंकि इसमें और भी ऑप्शन होते हैं, ठीक है ना। अब देखिए इसमें आपको करना क्या है कि आपका ये जो ऑप्शन है पावर का, इस पावर के इस ऑप्शन पर टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको restart का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा, यानी कि फोन restart हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको एक तरीका बता दिया है मोबाइल फोन के साइड वाले power button को दबाए बिना फोन को restart करने का तरीका। तो ये सेटिंग अच्छी लगी हो तो इस सेटिंग को आप अपने फोन में जरूर यूज करके देखिए, ठीक है।